हमारे साथ बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे जी हैं। आपसे सर जानना चाहेंगे कि बिहार में कोरोना वैक्सीन अभियान की मौजूदा स्थिति क्या है?
कोरोना वैक्सीन का बहुत ही बेहतर तरीके से जनता के बीच इस्तेमाल हो रहा है और अभी तक राज्य में दो करोड़ दस लाख से अधिक डोज दिए जा चुके हैं और कई क्षेत्र ऐसे हैं बिहार के जहाँ पे पानी आ गया या बाढ़ जैसी स्थिति बनी है, तो उन सभी जगहों पर भी विशेष तरीके से टीकाकरण का अभियान चलाया जा रहा है। हम नावों से टीका को भेज रहे हैं। टीके का नाव, टीके का नाव क्लिनिक ऐसा नाम देके, और जो हमारी आशा की कार्यकर्ताएं हैं, एएनएम हैं, हमारे अन्य स्वास्थ्यकर्मी हैं, वो सभी उन सुदूर क्षेत्रों तक जा रहे हैं जहां पे लोगों को टीका देना जरूरी है। इसके अतिरिक्त आठ सौ उनतालीस गाड़ियां चलाई जा रही हैं टीका एक्सप्रेस के रूप में। ये टीका एक्सप्रेस गाड़ियां गांव के गलियों तक जाती हैं, टोलों तक जाती हैं, इसके अतिरिक्त शहर के मोहल्लों तक जाती हैं और घर में रहने वाले लोगों को भी हम टीका देते हैं। आ, हमने व्यवस्था बनाई है कि जो हमारे राज्य के अंदर वृद्धजन हैं या दिव्यांगजन हैं, उनको यदि टीका केंद्र तक आने में दिक्कत है तो वो हर जिले का एक कंट्रोल रूम का नंबर हमने सार्वजनिक किया है। उस नंबर पर वो डायल करेंगे और डायल करने के बाद उनके घर पे जाके टीका देने का कार्य किया जाएगा। तो हर प्रकार की सुविधा व्यवस्था देने का प्रयास और कार्य किया जा रहा है और हम लोगों ने एक लक्ष्य बनाया है छः माह छः करोड़, और इस छः माह छः करोड़ मतलब दिसंबर तक सभी बिहारियों को टीके का डोज दिया जाएगा। इस लक्ष्य के साथ हम लोग काम कर रहे हैं और निश्चित रूप से उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमने मानव बल भी तैयार कर लिया है, उनको प्रशिक्षित भी कर लिया है। एक दिन में हम साढ़े सात सात लाख डोज दे के भी देख लिए कि हमारी क्षमता इतनी विकसित हो गई है, तो हम आसानी से इस लक्ष्य को प्राप्त करेंगे।
सर, तीसरी लहर भी जल्द आने की संभावना है, तो उसको लेकर किस तरह की तैयारी है?
ये तीसरा लहर जब भी आएगा मालूम नहीं है, लेकिन संभावनाएं बनी हुई हैं और जो विशेषज्ञ हैं उनके भी विचार आते हैं, दुनिया से खबरें मिलती हैं, दुनिया के कई मुल्कों में तीसरे वेव की जानकारी भी मिलती है। तो मुख्य रूप से जो ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता के लिए तैयारी करनी है वो हम सब लोग कर रहे हैं और इकतीस अगस्त तक एक सौ बाईस जगहों पे नए oxygen generation plant, PSA plants लग जाएंगे। और उसके अतिरिक्त ऑक्सीजन क्रायोजेनिक टैंक सारे मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल्स में ट्वेंटी ट्वेंटी के एल के लग रहे हैं, आईजीएमएस में सिक्सटी के एल, पीएमसीएच में फोर्टी के एल। तो इस तरीके से अलग अलग मात्रा के हमारी ये मेडिकल ऑक्सीजन टैंक्स भी रहेंगे। इसके अतिरिक्त जो मानव बल की अधिकता चाहिए तो डॉक्टर्स की बहाली हो रही है। अभी काउंसलिंग का काम खत्म हुआ है, specialist doctors, general medical officers, AYUSH डॉक्टरों की बत्तीस सौ सत्तर पदों की बहाली का कार्य चल रहा है। इसके करीब, इसके बाद करीब साढ़े आठ हज़ार ए एन एम्स हैं, उनकी भी रिक्रूटमेंट के कार्य एन एच एम के तहत शुरू हो गया है। तो हर तरह के जो मानव बल की ज़रूरत है उसकी नियुक्ति हम लोग कर रहे हैं और ये नियमित प्रक्रिया है। पिछले साल भी सितंबर में हम लोगों ने किया था, उसके पूर्व बड़ी संख्या में एन एम जी एन एम की बहाली की थी और इस साल सेकेंड वेव आने के पहले से ही हम लोगों ने ये नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी थी। इसके अतिरिक्त जो आवश्यक उपकरण हैं उन उपकरणों को हम अस्पतालों में भेज रहे हैं, आधारभूत संरचनाओं को ठीक कर रहे हैं। जो हमारे अस्पताल के पुराने भवन हैं या नए भवन बनाने की जहां ज़रूरत है, ऐसे लगभग 1600 अस्पताल के भवनों के बनाने की निविदा हम लोगों ने प्रकाशित कर दी है। तो सारा कार्य किया जा रहा है और भारत की सरकार से भी लगातार सहयोग मिल रहा है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में अभी जिस पैकेज की घोषणा हुई है, आधारभूत संरचनाओं को ठीक करने से लेकर एम्बुलेंस की व्यवस्था इत्यादि के बारे में, तो वो सारे कार्य भी हम भारत की सरकार के सहयोग से पूरा करेंगे। और पूर्व में भी चाहे वो टीका की उपलब्धता हो या अन्य सारे सहयोग, दवाइयों से लेकर उपकरण तक, भारत की सरकार ने पूरा सहयोग किया है और हम राज्य में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में बेहतर तरीके से कार्य कर रहे
एक आखिरी सवाल ये है, सब अधिकतर बिहार से अलग अलग जगहों से खबरें आती हैं, फोटो भी आता है कि लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं सर, तो ऐसे में तो थर्ड लहर को खुद दावत देने वाली बात होगी, तो पब्लिक से ऐसे सिचुएशन में क्या आप अपील करना चाहेंगे?
हैं। हम लोग तो बार बार अपील कर रहे हैं। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने भी देश की जनता से आग्रह किया है कि तीसरी लहर की संभावना बनी है, जो जो स्वास्थ्य विशेषज्ञ हैं वो भी कह रहे हैं और हमारे राज्य के मुख्यमंत्री जी ने भी अपील किया है।
भीड़ भी हो दिखती है कई जगह।
तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी लगातार राज्य की जनता से इस बात का आग्रह करते रहे हैं कि जो कोरोना के प्रोटोकॉल हैं उसका पालन करना चाहिए, दूरी रखनी चाहिए, हाथ की साफ सफाई रखनी चाहिए, मास्क लगाना चाहिए, अनावश्यक घर से नहीं निकलना चाहिए, कहीं बाजार में बहुत भीड़ इकट्ठा नहीं होना चाहिए। तो ये बिहेवियर जो है, स्वभाव, व्यवहार, ये सभी भारतीयों को और सभी बिहारियों को अपनाना ही होगा यदि हमको अपने को और परिवार को कोरोना से बचाना है।
बातचीत बहुत शुक्रिया। तो मंगल पांडे ने वैक्सीनेशन अभियान और तीसरी लहर की तैयारी पे बातचीत की, साथ में लोगों से अपील की है कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन जरूर करें, मास्क जरूर पहने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूर करें। ये खास करके बिहार के लोगों से अपील कर रहे हैं। दिल्ली से ETV Bharat Bihar के लिए मैं शशांक कुमार।